नमस्कार साथियो स्वागत आप सभी का एग्रिमेंटर्स के ऑफीसियल यूटूब चैनल पर मैं रोईता सुद्वाल और मेरे साथ मौजूद आज सुधीर चोधरी आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि पार्टिकल डेंसिटी और बलग डेंसिटी में क्या डिफ कि इसके बाद हमपन बात करते है अगर आप इंजिनियरिंग पॉइंट विविव से बात करोंगे तो बात करते हैं इसका आपने मास लिया जो ड्राइई तो होगा उसको अपन बो लेंगे बल्क डेंसिटी और एग्रिकल्टर पॉर्ट व्विव से बल्क डेंसिटी ही अब बात करते हैं particle density की तो particle density mass of soil solids upon total volume of soil mass of soil solids मतलब सिर्फ उसमें mass of soil matrix sand, silt और clay का ही अपन mass लेते हैं उसमें ariation अपन include नहीं करते हैं इसी reason से जो bulk density का twice होता है particle density जो की होता है 2.66 gram per centimeter cube रुटा जी बिल्कुल आपने एकदम correct जो difference था वो आपने बताया तो मैं बात करना चाहूंगा कि जो particle density होती है वो क्या हमारी tillage operation से affect होती है या नहीं affect होती और tillage operation का bulk density पे क्या affect होता है या नहीं होता है यह भी बताईए हमारे दस्कों को देखिए जब आप tillage activity करते हैं तो bulk density decrease होती है initial stage पे लेकिन आप अगर continuously tillage activity करेंगे तो bulk density increase होती जाएगी over the years जो आप conventional tillage activities में देखते हो बात करते हैं particle density का tillage पे कोई effect नहीं पड़ता क्योंकि जैसे मैंने अभी बताया कि ariation पे कोई फरक नहीं पड़ता इसी वीजन से particle density is constant with proper tillage activities ठीक है तो अब competitive exam होती है उसमें बलग density और particle density से क्या क्या क्योंसान आ सकते हैं वह भी आप बताईए देखिए सबसे पहले तो मैंने बताया है कि यह units पूछ ली आती है कि क्या units होती है particle density और bulk density की क्यूशन यह भी पूछा जाता है कि एग्रिकल से point of view से कौन से important है और इसके साथ साथ organic matter का relation भी पूछा जाता है with increase in organic matter अगर आप F.I.M. होगेरा डालोगे तो bulk density पर क्या फरक पड़ेगा particle density पर क्या फरक पड़ेगा देखो bulk density भी reduce होगी और particle density भी reduce होगी इसका reason क्या है कि organic matter जो है वो low weight का complex है जिसे 0.5 ग्राम पर centimeter cube है organic matter की bulk density अगर आप 1.33 में कोई 0.5 वाली चीज मिक्स करोगे तो उ वही concept है organic matter के साथ तो उमीद है आप सभी को यह जानकारी अच्छी लगी होगी और इसी परकार से आगे भी आपको वीडियो जो practically हम फिल्ड में आकर आपको अगर आपके conceptual clear करा सके तो वह ज्यादा बेटर होगा आज के लिए इतना ही जे हिंद जे वारत